लहराए फसलें खेत खेत में, खेत खेत में, सोना उपजे है रेत रेत में, रेत रेत में, गांव गांव में ये चली लहर है, चली लहर है, रासायनिक खेती जहर है, जहर है, जहर है। लहराए फसलें खेत खेत में। हम करेंगे जैविक खेती, जो पौधों को जीवन देती, सबको सात्विक अन्न मिले, स्वस्थ बने मन खिले खिले। नए युग के लिए नई खेती, यह Shashwat Yogic Kheti.
नमस्कार, Shashwat Yogic Kheti टॉक शो में एक बार फिर से आपका स्वागत है। दोस्तों, ये शो कृषि को समर्पित है। भारत की प्राचीन कृषि पद्धति ऋषि पद्धति हुआ करती थी, जब एक कृषि ऋषि बनकर के अपने खेतों में फसल बोता था और बड़े प्यार से उसकी पालना करता था। लेकिन समय के चलते, जीवन शैली में बदलाव के चलते हमने वो कृषि पद्धति छोड़ दी। वैज्ञानिक पद्धति को अपनाकर, साधनों को अपनाकर हमने प्रकृति से अपना संबंध, नाता सब तोड़ लिया। अब समय आ गया है कि विषैले अन्न के प्रभाव को दूर करने के लिए और फिर से अमृत जैसा अन्न पाने के लिए हम कृषि पद्धति को फिर से अपनाएं, फिर से ऋषि बने और ऋषि ही नहीं बने, राज ऋषि बने। अपने खेतों पर राज भी करें और ऋषि जैसी भावना रखकर फसल की पैदावार करें। Shashwat Yogic Kheti का आधार राजयोग है। और राजयोग क्या है, राजयोग Meditation क्या है, आज इसी विषय पर चर्चा करेंगे। इस विषय पर चर्चा करने के लिए आज हमारे स्टूडियो में मौजूद हैं ब्रह्मा कुमारी अदिति बहन। दीदी, बहुत बहुत स्वागत है आपका स्टूडियो में।
थैंक यू जी। Omshanti.
Omshanti. दोस्तों, अदिति बहन के बारे में आपको बता दूं कि पिछले तेरह सालों से प्रजापिता ब्रह्मा कुमारी ईश्वरीय विश्वविद्यालय से जुड़ी हुई हैं। मास कम्युनिकेशन एमएससी किया हुआ है इन्होंने। इसके बाद जी न्यूज़, दैनिक भास्कर, ईएमपीसी इग्नू और अन्य कई संस्थानों में एज अ जर्नलिस्ट अपनी सेवाएं दी हुई हैं।
हेल्थ मिनिस्ट्री दिल्ली में रहकर इन्होंने आईएसी ऑफिसर के तौर पर भी अपनी सेवाएं दी हुई हैं। वर्तमान में दीदी Brahma Kumaris के हेडक्वार्टर ज्ञान सरोवर परिसर में Rajyoga शिक्षिका के रूप में ईश्वरीय सेवाएं दे रही हैं और आज हमारा सौभाग्य है कि Rajyoga Meditation के बारे में हम इनसे जानेंगे। दीदी, Rajyoga क्या है, किस तरह से हम Rajyoga सीख सकते हैं और फिर Rajyoga का प्रयोग कर खेती को यौगिक खेती बना सकते हैं, तो Rajyoga के बारे में हम आपसे जानना चाहेंगे।
आपका प्रश्न जो है वो थोड़ा विस्तृत है, जिसे हम एक एक करके आगे बढ़ेंगे, क्योंकि जब हम योग की बात करते हैं तो दो चीज़ें सामने आती हैं।
जी। जी। जी।
एक वो जिसे योग करना है, एक वो जिससे योग लगाना है।
जी बिल्कुल।
तो एक वो जिसे योग करना है उस चीज़ के बारे में पूरा ज्ञान होना चाहिए, और दूसरा वो जिससे योग लगाना है उसके बारे में भी यथार्थ ज्ञान होना अति आवश्यक है।
हाँ जी। जी बिल्कुल।
और फिर योग का तरीका क्या है, जो विधि है, वो जानना भी अति आवश्यक है।
हाँ जी। जी।
तो एक एक करके हम एक एक चीज़ पर जाएं तो फिर हम समझते हैं कि हमारे भाई जो हैं बहुत ही सहजता से इस योग की प्रक्रिया को समझ सकेंगे।
जी, आपके जवाब से एक बात तो स्पष्ट हो गया ना कि Rajyoga में दो लोग तो चाहिए जिन्हें योग लगाना है और जिससे योग लगाना है, और उसमें कोई विधि भी है जिस विधि के जरिए ये दो, ये दो लोग आपस में जुड़ते हैं।
जी। जी। राइट। हाँ जी।
तो आपसे सबसे पहले जानना चाहेंगे कि योग लगाना किसे है?
जी जी जी। राइट। पहला जो स्टेप है कि योग किसे लगाना है, हर इंसान कहेगा कि मुझे योग लगाना है।
जी।
अब वो मैं कौन हूँ?
हम्म।
हर एक से पूछेंगे कि आप कौन हैं, तो हर एक व्यक्ति अपनी अपनी जैसे भी उनका बैकग्राउंड होगा, जैसे उनका नेचर होगा, जो उनका नाम होगा, जो कार्य वो कर रहे हैं।
जी, या तो नाम से परिचय देंगे।
हमारे किसान भाई होंगे तो बताएंगे मैं फलाना गांव का किसान हूँ, और कोई व्यक्ति होगा तो वो अपने इंट्रोडक्शन या अपने बारे में अपने हिसाब से बताता है।
हाँ जी। जी।
लेकिन हम बात करेंगे उस परिचय की जो चिरस्थायी है, जो सदा रहे।
जी।
वो परिचय जो हर एक व्यक्ति अपने साथ लेकर आता है, वो परिचय जिसे लेकर हर एक व्यक्ति इस जीवन में जीता है, और वो परिचय जिसे लेकर भी वो इस दुनिया में जाता है, इसे कहेंगे एवरग्रीन परिचय,
जी। यानी ऐसा परिचय जो कभी बदलता नहीं, ठीक ठीक।
बदला नहीं जाता। तो वो परिचय हमारा वो देते हैं जिसे हम अपना पिता कहते हैं, परम पिता कहते हैं, परम आत्मा कहते हैं।
जी। जी।
तो वो चिरस्थायी परिचय जो अक्सर जब बच्चा पैदा होता है तो माँ कहती है कि भगवान ने बच्चा दिया है, ये नहीं कहती कि मेरा बच्चा है, उससे पहले वो ये कहती है कि भगवान ने बच्चा दिया है।
हाँ जी। जी। हाँ जी।
तो कई लोग कहते हैं with the grace of God I got this child.
हाँ जी।
तो भगवान की कृपा दृष्टि से हमारे घर ये संतान हुई है।
बिल्कुल।
तो यानी सबसे पहले हम ईश्वर के बच्चे हैं।
जी।
तो ये जो स्मृति है कि मैं ईश्वर का बच्चा यानी परम आत्मा का बच्चा, आत्मा हूँ, ये है वो सोर्स।
जी।
ये
मैं अपने माता पिता, जो मेरे सांसारिक माता पिता हैं, इनकी संतान होने से पहले मैं ईश्वर की संतान हूँ।
जी,
जी, ये हमारा स्थायी परिचय है।
ये हमारा सदा रहने वाला परिचय है और यही है वो स्मृति, यही वो स्थिति है, यही वो आइडेंटिटी है जो हमें ईश्वर के साथ जोड़ती है।
जी।
तो सबसे पहली आइडेंटिटी हमारी ये है कि मैं एक आत्मा हूँ। और आत्मा, दुनिया में अगर आत्मा शब्द बोलते हैं तो काफ़ी लोगों को बहुत अजीब सा भी लगता है।
हाँ, कई लोग क्योंकि उसको ऊपरी बाधाओं से, भूत प्रेत आत्मा इस इस तरह से कनेक्ट कर लेते हैं।
जी जी जी,
लेकिन ये बड़ी अच्छी बात कही आपने कि ये स्थायी परिचय है। यानी कि मैं अगर कहता हूँ कि मैं किसान हूँ तो हो सकता है कि मैं इस जन्म में किसान हूँ।
बिल्कुल।
मैं अगर कहता हूँ कि मैं कोई सेठ हूँ, साहूकार हूँ, तो हो सकता है कि मैं इस जन्म में सेठ या साहूकार हूँ, पिछले जन्म में कुछ और भी रहा हो सकता हूँ।
जी जी जी।
वो परिचय तो कभी भी नहीं बदलेगा कि मैं एक आत्मा हूँ।
यूजुअली हम दुनिया में भी कहते हैं एक महान आत्मा है, ग्रेट सोल जिसे हम कहते हैं, एक दैवी आत्मा है या कहेंगे दिव्य आत्मा है, डिवाइन सोल जिसे कहेंगे, पुण्य आत्मा है, पाप आत्मा है।
हाँ जी। जी। जी।
तो यहाँ हम बात कर रहे हैं आत्मा की ही, उस आत्मा की जिसने पुण्य कर्म किए हैं, जिसमें दैवी गुण है, जिसने पाप कर्म किए हैं, या जिसने ग्रेट यानी महान कर, कर्तव्य किए हैं।
जी।
तो इस दुनिया के अंदर हम जब बात करते हैं आत्मा की, तो केवल हम उस समय एक शरीर की बात नहीं कर रहे हैं, क्योंकि हर चीज़ दो चीज़ों से मिलकर बनी है। एक वो जो मटेरियल है, यानी वो जो सिस्टम है, एक वो है जो सिस्टम को चलाने वाला ऑपरेटर है, या फिर हम इंग्लिश में कहते हैं एक है ह्यूमन, एक है बीइंग, एक है शरीर और एक है इस शरीर को चलाने वाली वो शक्ति, वो चैतन्य शक्ति जिसको हम आत्मा कहते हैं।
जी। जी। जी जी जी।
वो आत्मा जो एक एनर्जी है, एक शक्ति है।
जी।
हम दुनिया में भी देखते हैं कि चलाने वाला एक होता है, जिस चीज़ को वो चला रहा है वो बहुत सारी चीज़ें होती हैं।
हाँ जी।
इसी तरह हमारी ये शरीर है और इस शरीर तो देखने में बहुत बड़ा नज़र आता है, लेकिन वो शक्ति जो इस शरीर को चला रही है वो अति सूक्ष्म है, ज्योति स्वरूप है, पॉइंट ऑफ लाइट है, और जिसे ही हम आत्मा कहते हैं।
जी। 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 छोटा सा सितारा स्वरूप हो सकती है।
जी जी जी। अलग अलग जगह पर उसके अलग अलग बारे में कहा भी जाता है। कहते हैं कि भ्रुकुटी के बीच में चमकता है अजब सितारा।
हाँ जी।
तो ज्योत के बारे में काफ़ी ग्रंथों में, काफ़ी किताबों में बहुत कुछ लिखा हुआ है प्रकाश के बारे में। इस दुनिया के अंदर प्रकाश की बहुत महत्ता है और कहते भी हैं जब अंधेरा हो जाता है, जब नेगेटिविटी बढ़ जाती है, तो ये प्रकाश ही एक ज्योतिर्पुंज ही वो शक्ति है जो कि हमें एक सही राह दिखाती है।
हम्म। जी।
तो जब हमें इस प्रकाश की, इस नॉलेज की, हमें जानकारी एग्जैक्टली हो जाती है।
जी।
तो यही हमें दुनिया के अंधकार, दुनिया की नेगेटिविटीज़ को दूर करने का पहला स्टेप हो जाता है।
जी।
जिसे हम जब छोटे होते हैं तो हम स्कूल में बहुत सुंदर श्लोक बोलते हैं जब सुबह प्रेयर होती है कि हे भगवान मुझे असत्य से सत्य की ओर ले चलो, अस्तोमा सदगमया तमसोमा ज्योतिर्गमया मृत्योर्मा अमृतम गमया।
तमसो मा ज्योतिर्गमय मृत्योर्मामृतमय।
तो ये वो ज्ञान है, पहला ज्ञान जो बेसिकली हर एक व्यक्ति को जब वो छोटा होता है पहले ही दे देना चाहिए, क्योंकि ये ईश्वरीय ज्ञान है और हम भगवान से ही मांगते हैं कि मुझे ये ज्ञान दो कि सत्य क्या है और असत्य क्या है।
हम्म। जी।
और तो बच्चा छोटा होता है तो झूठ की बात नहीं होती।
हम्म।
अधिकतर जब भी हम प्रेयर करते हैं तो मॉर्निंग असेंबली में करते हैं और उस समय अंधकार की बात नहीं होती, लेकिन हम कहते हैं मुझे अंधकार से प्रकाश की ओर ले चलो।
जी। प्रकाश की ओर ले चलो,
अभी तो बच्चा छोटा है तो मृत्यु की बात ही नहीं है, पर फिर भी कहते हैं भगवान मुझे मृत्यु से अमरत्व की ओर ले चलो।
नेतृत्व से अमरत्व की ओर ले चले।
यानी वो चीज़ जो सदा रहने वाली है उस तरफ ले चलो और उससे ले चलो जो सदा नहीं रहने वाली।
जी।
यानी अंधकार क्या है, वो ये आइडेंटिटी है कि मैं ये बॉडी हूँ, और प्रकाश ये है कि मैं एक सोल हूँ। मृत्यु क्या है कि मैं ये शरीर हूँ जो कि with the passage of time, समय के अनुसार खत्म हो जाएगा।
जी।
और अमरत्व क्या है कि मैं इस शरीर को चलाने वाली चैतन्य सत्ता आत्मा हूँ।
जी।
तो यही वो अंधकार से प्रकाश की ओर है, मृत्यु से अमरत्व की ओर है, और ये असत्य है, असत्य जो खत्म होने वाला है, जो आज है कल नहीं है, जो आज ऐसा है कल वैसा है।
जो जो खत्म होने वाला। जी। जी बिल्कुल।
तो ये चीज़ असत्य है, क्योंकि झूठ बोलते हैं ना तो यही कहते हैं कि अभी इसने ऐसा बोला, हाँ बदल जाता है, फिर वो बदलता जाता है,
झूठ बदल जाता है और झूठ पर झूठ बदलता रहता है। इसी तरह से काया का रूप बदलता रहेगा, मग क्योंकि किसी जन्म में हो सकता है स्त्री का चोला मिले, किसी जन्म में हो सकता है पुरुष का मिले, किसी जन्म में किसान का भी मिल सकता है, किसी जन्म में राजा का भी मिल सकता
बदलता रहे। हम्म। इवन एक जन्म के अंदर भी हम देखते हैं तो एक इंसान छोटा कैसा होता है, थोड़ा बड़ा हो जाता है तो उसका चेहरा, उसकी चाल, उसकी चलन बदल जाता है, उसकी पोस्ट बदल जाती है, उसका रहना सहना, चाल चलन, बिहेवियर सब कुछ बदल जाता है।
है। जी जी। हम्म।
तो वो चीज़ जो चेंज होती जा रही है उसे कहेंगे झूठ है, और जो चीज़ सदा रह रही है उसे कहेंगे ये सच है, शाश्वत है, सत्य है।
शाश्वत, तभी हम यौगिक खेती में भी शाश्वत बोलते हैं।
जी जी जी। तो सबसे पहले इस पवित्र, इस शाश्वत सत्य की ओर हमें अग्रसर होना है कि हम ये झूठ नहीं है, हम ये शरीर नहीं हैं, हम ये देह नहीं हैं, बल्कि इस देह को चलाने वाली, इस रथ को चलाने वाली एक रथी है, एक चैतन्य सत्ता आत्मा है।
जी। जी।
तो ये है वो जिसे योग लगाना है।
जी जी जी।
अगर मैं देह समझ के योग लगा रही हूँ, परमात्मा से कनेक्शन जोड़ने की कोशिश कर रही हूँ, तो वो तो हम बहुत समय से करते आ रहे हैं।
जी जी जी।
हर इंसान अपने घर में पूजा करते हैं, घरों में ही क्या लोग बहुत दूर दूर जाते हैं न, तीर्थ यात्राएं आदि करते हैं, पर हम देखते हैं कि वो सब कुछ करते हुए भी अक्सर हमारे पास लोग आते हैं तो यही कहते हैं कि सब कुछ तो करते हैं पर फिर भी वो सुख नहीं है, वो शांति नहीं, वो प्यार नहीं है जीवन के अंदर, वो आनंद नहीं है जिसके लिए सोचते थे कि शायद इससे प्राप्त हो।
और वो दिन प्रतिदिन कम होता जा रहा है, जितना हम पूजा पाठ बढ़ा रहे हैं वो कम हो रहा है।
कम होता जा रहा है। हम्म।
अभी आपने एक बहुत अच्छी बात कही कि हम इस पवित्र सत्य को जानें,
क्योंकि आत्मा का संबंध ही परमात्मा से है।
हाँ जी।
और अगर मुझे आत्मा के बारे में ही यथार्थ ज्ञान नहीं है, उसके बारे में ही हमारी इमेज या सोचने का नज़रिया जो है वो गलत है, तो हम परमात्मा तक कैसे पहुंच पाएंगे?
जी। बिल्कुल ठीक कहा आपने।
और सबसे अच्छी बात जो हम देखते हैं कि हर एक इंसान डायरेक्टली या इनडायरेक्टली किसी न किसी तरीके से आत्मिक स्मृति में टिकने के ज़रिए उन्होंने बना रखे हैं।
जी।
जैसे कि हमारे सभी हिंदू धर्म में और भी धर्मों में प्रातःकालीन सभी लोग तिलक लगाते हैं।
हाँ जी।
आत्मिक स्मृति का तिलक है ये, विजय का तिलक है ये।
जी।
तो तिलक लगाते हैं। फॉर एग्जाम्पल सभी लोग मंदिर तो जाते ही हैं, मंदिर जाते हैं तो सबसे पहले वो अपने पैरों से जो चप्पल है वो अपने पैरों से उतारते हैं।
हाँ जी। हम्म।
और कई मंदिरों में चमड़े की सारी चीज़ें बाहर रखवा ली जाती हैं, बेल्ट्स, पर्स इत्यादि सब कुछ, तो सब कुछ बाहर रखवा दिया जाता है।
हाँ, बेल्ट, पर्स कुछ भी हो।
लेकिन आज तक किसी ने ये प्रश्न नहीं पूछा कि चलो चप्पल तो ठीक है, कई लोग कहते हैं कि चलो मिट्टी ना जाए मंदिर में, लेकिन बेल्ट ये सब क्यों उतारा गया?
हम्म।
तो वास्तविक अर्थ परमात्मा यही समझाना चाहते हैं कि चमड़े की बात नहीं है, ये जो देह है ये भी एक चमड़ी है।
बिल्कुल।
सबसे पहले कि मैं ये शरीर हूँ, ये जो झूठ है, इस झूठे भान को आप उतार के आओ, इस स्मृति को बाहर छोड़ कर आओ।
क्या बात है, क्योंकि जी जी।
और फिर क्या याद रखना है, क्योंकि एक स्मृति तो गई कि मैं देह हूँ, अब स्मृति रखनी क्या है? तो आपको जैसे ही हम मंदिर में जाते हैं तो तिलक लगा देते हैं, तो क्या स्मृति में रखना है कि मैं देह तो नहीं हूँ, पर इस देह से अलग ज्योति, चैतन्य ज्योति आत्मा हूँ।
जी।
पॉइंट ऑफ लाइट हूँ, सितारा हूँ।
जी।
तो इस स्मृति में टिकना है, इसलिए हमें टीका लगाया जाता है।
अरे वाह।
तो यदि सबसे पहला स्टेप जो हम रोज़मर्रा की ज़िंदगी में करते आते हैं, देह को छोड़ना, आत्मिक स्मृति में टिकना, और उसके बाद फिर हम परमात्मा के साथ मिलन मनाते हैं, उसको याद करते हैं।
जी।
तो ये जो स्टेप है ऑलरेडी जो हम कर रहे हैं, है ना, स्थूल तरीके से हम कर रहे हैं, चल रहा है हमारा ज़िंदगी के अंदर, लेकिन सूक्ष्म में ये अंदर नहीं आता कि जब मुझे ईश्वर से मिलना है और अगर मैं नहीं मिलूंगी किसी से तो फिर मुझे प्राप्ति भी नहीं होगी।
जी जी। हम्म। बिल्कुल सही बात है।
डेफिनेटली अगर मैं परमात्मा से नहीं मिली, जो सुख का सागर है, जो शांति का सागर है, जो प्यार का सागर है, और मैं अपने को किसी की मम्मी, किसी की पत्नी, किसी का बेटा, किसी की बेटी, किसी अच्छी ऑर्गेनाइजेशन का डायरेक्टर, किसी बड़े-बड़े खेत का मालिक, कोई ज़मींदार, कोई साहूकार समझ के अगर मैं भगवान से मिल रही हूँ, तो उस समय ये देह का भान मैंने उतारा ही नहीं है।
जी बिल्कुल।
तो जब मैंने अपने को देह ही समझ लिया, उस चमड़े को उतारा ही नहीं, पहला स्टेप ही नहीं कवर किया, तो लास्ट स्टेप जिसमें मुझे मिलना है, ईश्वर से वरदान मिलनी है, ईश्वर से प्राप्ति होनी है, वो सुख मिलना है, वो शांति मिलनी है, वो तो हो ही नहीं सकता।
और मुझे लगता है अगर इस भान में भी अगर हम जाते हैं कि मैं गरीब हूँ या मैं अमीर हूँ, शायद तब भी हम किसी और स्मृति में हैं।
बिल्कुल। जी, जी, जी।
जो आपने कहा परमात्मा पिता है, पिता और संतान वाला संबंध तो यहाँ स्थापित हो ही नहीं पाएगा, क्योंकि याद ही कुछ और है। मैं तो गरीब हूँ, इस रोल, इस जीवन में जो रोल मुझे मिला है, जो परिस्थितियां हैं, उन परिस्थितियों की स्मृति में ही मैं जा रहा हूँ।
हम्म, हम्म, हम्म। बिल्कुल। तो ये जो स्मृति है, यही हमें स्थिति में टिकना सिखाती है और उस स्थिति के आधार पर ही प्राप्ति आती है।
बिल्कुल।
सबसे पहले जब भी हम कोई भी कर्तव्य करें तो ये स्मृति रहे कि मैं करने वाला कौन हूँ।
जी।
ये देह हूँ, किसान हूँ, जमींदार हूँ, साहूकार हूँ, है ना, किसी का पिताजी हूँ, जो भी है, किसी की सास हूँ, किसी का ससुर हूँ, बहुत सारे रिश्ते नाते जो इस बॉडी में जब हम आते हैं हमें मिलते हैं।
हम्म। जी।
तो उस कॉन्शियसनेस को, उस स्मृति को, उस स्मृति को दूर रख के एक स्मृति में टिकें कि मैं तो एक छोटी सी ज्योति आत्मा। तो सबसे पहले हमें इस स्मृति में टिकना है कि मैं एक आत्मा हूँ, ज्योति स्वरूप हूँ। जब हम ये समझेंगे तभी हम उस परम पिता परमात्मा से वो सब प्राप्तियाँ कर पाएंगे।
तो इस स्मृति में टिकने की विधि क्या हो सकती है, कैसे हम ये याद रखें? जो जब आप ये कह रहे थे तो मुझे इतना ऐसा संकल्प आया कि अगर मैं ये सोचूं कि मैं हूँ आत्मा, लेकिन मैं, मुझे इस जन्म में किसान का रोल मिला हुआ है, या मैं हूँ आत्मा, मुझे अ, मेरे बच्चे के पिता का रोल मिला हुआ है।
जी।
इस तरह की बातें अगर हम दोहराते हैं तो शायद इस स्मृति में टिका जा सकता है, या आप उसे बहुत अच्छे से बता सकते हैं।
हम्म हम्म हम्म। हाँ, दिन के टाइम पर अगर यदि हम ये ध्यान रखें, ये एक अटेंशन का पॉइंट है कि मुझे सदा ये अटेंशन रखनी है कि मैं कौन हूँ और मुझे कर्तव्य कौन सा मिला हुआ है।
जी। जी।
जैसे कि हम घर में जाते हैं तो मुझे याद रहे कि मैं जो हूँ एक बच्चे का पिता हूँ। उस समय मैं किसी कंपनी का मालिक हूँ या गवर्नमेंट सर्वेंट हूँ या मैं किसान हूँ, उस स्मृति को हम पीछे छोड़ के आए।
जी।
तो जो हमें जिस समय कार्य मिला हुआ है उस स्मृति को, इसे कहते हैं बार बार अपना रोल चेंज होता है। जब मैं माँ हूँ तो माँ हूँ, जब पिता हूँ तो पिता हूँ, जब मैं सास हूँ तो सास हूँ, जब मैं किसान हूँ तो किसान हूँ। तो उस समय मैं अपने रोल को अच्छी तरह समझ सकूँ कि मुझे क्या करना चाहिए।
जी।
अगर मैं एक ही समय पर दो चार पांच चीज़ों को ध्यान में रखता हूँ तो कर्तव्य तो आप एक टाइम में एक ही कर रहे हो, पर वो जो स्मृतियाँ हैं बहुत सारी, वो स्थिति आपकी बदलती है और उस स्थिति के आधार पर आपकी जो कृति है उस पर प्रभाव पड़ता है।
हाँ जी। जी।
तो ये जो स्मृति है, जो नंबर वन स्मृति है, सबसे पहले नंबर की स्मृति है, जो आपको हर एक कार्य क्षेत्र में सफलता प्रदान करने वाली स्थिति है और स्मृति है, वो ये कि मैं एक आत्मा हूँ और ईश्वरीय संतान हूँ। तो सबसे पहले हम बार-बार कि हमारे किसान भाई और अधिकतर लोग जो कि अच्छे अपने घरों में कार्य करते हैं और आजकल तो सभी को जॉब पर भी जल्दी जाना होता है, तो इसीलिए सभी लोग जल्दी उठते ही हैं।
हाँ जी।
सबसे पहले जब भी हम उठें अर्ली मॉर्निंग, और सबसे शुद्ध समय अमृत वेले का समय है, जिसे कहते हैं कि ऐसा समय जबकि इस दुनिया के अंदर ईश्वर खुद वरदानों की बरसात करते हैं, ब्रह्म मुहूर्त जिसे कहते हैं।
जी। जी। ब्रह्म मुहूर्त जिसे बोलते
बहुत ही शुद्ध और सुंदर समय है, ईश्वरीय वरदान प्राप्त करने का समय है।
जी जी।
तो उस समय जैसे ही हम प्रातः उठते हैं तो उस समय जैसे दिन की शुरुआत, जीवन की शुरुआत में हमारी माँ ने कहा कि इस बच्चे को भगवान ने दिया है, तो मैं अपने दिन की शुरुआत भी उसी स्मृति से करती हूँ कि मैं ईश्वरीय संतान आत्मा हूँ, जो स्वयं परमात्मा ने हमें दिया, उस स्वरूप की ओर, अपने आप को इस संपूर्ण देह से अलग।
जी जी।
जैसे ही हम सुबह उठें, अपने बिस्तर को त्याग करके खुले वातावरण में बैठें, और बैठकर दो मिनट या पाँच मिनट अपने को याद दिलाएं कि मैं एक छोटी सी ज्योति, एक सितारा मस्तक के बीच में चमक रहा हूँ। मैं ये देह नहीं हूँ। इस देह से संबंधित जो भी मेरे संबंध हैं, उन संबंधों से अलग, इस संसार की सब बातों से अलग एक छोटी सी ज्योति, जैसे आकाश में सितारे हैं, ऐसे इस देह रूपी मिट्टी में चमकता हुआ मैं हीरा सितारा, इस धरती का सितारा, भ्रुकुटी के बीच चमकती हुई एक ज्योति हूँ, लाइट हूँ। और महसूस करें कि इस सितारे से बहुत ही सुंदर किरणें संपूर्ण देह पर, मेरे आसपास, मेरे कार्य क्षेत्र पर, सबके ऊपर ये ज्योति, इसका प्रकाश धीरे धीरे बढ़ता जा रहा है। सभी लोग सुखी हैं, शांत हैं। ईश्वर की ये शक्तियाँ जो मुझे इस स्मृति से प्राप्त हुई हैं, सब पर बढ़ रही हैं। सभी का कल्याण हो, सभी को ईश्वरीय प्रकंपन प्राप्त हो।
ये बहुत वंडरफुल एक्सपीरियंस था, गजब का अनुभव, एक नई स्मृति जो नया परिचय आपने दिया आत्मा का। और वो रोशनी थी, वो हल्कापन था, जीवन के सारे बोझ कहीं पीछे छूट गए हों, ऐसा अनुभव आपने कराया। मुझे लगता है कि हमारे सभी दर्शकों ने भी, किसान भाइयों ने भी अनुभव ज़रूर किया होगा। तो आज जो आपने नया परिचय दिया है ये बहुत ही खूबसूरत था। शायद झूठ किसी को भी पसंद नहीं होता, हम ये बात बचपन से कहते आए, और अगर ये परिचय नहीं है किसी के पास तो वो तो झूठ में, सबसे बड़े झूठ में जीते आ रहे हैं।
जी।
तो आज ये आपने जो मीठा सच्चा शाश्वत परिचय दिया है, इसके लिए मैं अपने तमाम दर्शकों की ओर से आपका तहे दिल से आभारी हूँ।
सही बात है।
आज आपने आत्मा का परिचय दिया है, Rajyoga में अभी मैं समझता हूँ काफ़ी कुछ बाकी है, हम आपसे ज़रूर उस पर चर्चा करेंगे, लेकिन आज इस कार्यक्रम में इतना ही, क्योंकि घड़ी की सुइयाँ कर रही हैं इशारा कि अभी लें इजाज़त।
जी।
फ़िलहाल सभी दर्शकों की ओर से आपका बहुत बहुत शुक्रिया। धन्यवाद। आत्मा ही तो वो पवित्र शक्ति है जो इस शरीर को चला रही है। हम जितने भी रोल अदा कर रहे हैं, चाहे वो पिता का हो, पुत्र का हो, पत्नी का हो, बेटी का हो, ये सारे अभिनय हम इस शरीर के माध्यम से अदा करते हैं और इन अभिनय को अदा करने वाली वो अदाकार, वो एक्टर, वो आत्मा ही है। कहा भी गया कि हम सब तो रंगमंच की कठपुतलियां हैं और हम सब की डोर ऊपर वाले के हाथ में है। तो आज इस बात का सही मतलब समझ में आया है, क्योंकि आज तक हम ये समझते आए कि मैंने ये किया, और जब हम मैंने बोलते थे तो हमें अपना रोल याद रहता था, ये स्मृति रहती थी कि मेरे जैसा बेटा नहीं, मेरे जैसा किसान नहीं, मगर ये सब अभिनय अदा कर रही थी वह आत्मा। इस आत्मा में ही सबका अभिनय समाया हुआ है। मुझे लगता है कि आज का कार्यक्रम आपको ज़रूर पसंद आया होगा। Shashwat Yogic Kheti का आधार Rajyoga है, जिसमें हमने आज ये जाना कि योग करने वाली शक्ति कौन है, वो मैं आत्मा हूँ। इस कार्यक्रम की अगली कड़ी में Rajyoga के विषय पर चर्चा करेंगे, इसे और बढ़ाएंगे। फिलहाल दीजिए इजाज़त, रखिए अपना बेहतर ख्याल। नमस्कार।
हम करेंगे जैविक खेती जो पौधों को जीवन देती, सबको सात्विक अन्न मिले, स्वस्थ बने मन खिले खिले। नए युग के लिए नई खेती, यह Shashwat Yogic Kheti.